कासकंग जन्पत के गंज डुंडवारा नगर की समीप गनेश पुर गाउं में नियमित रूप से बिजली ना मिलने पर देर रात्री को सैक्डो ग्रामीड टेक्टर ट्रॉली पर सवार होकर गंज डुंडवारा के एटा रोड पर इस्थित बिजली घर पहुँच गए जहां उन्होंने बिजली घर का घेराफ किया और बिजली विभाग के खिलाफ ग्रामीडों में भारी आक्रोश देखने को मिला वहीं ग्रामीड अनुभव प्रताप सिंग ने बताया कि रोस्टर की नियम अनुसार हमें बिजली नहीं मिल दही पहले हमारे गाउं में बिजली सप्लाई के लिए अलग से 5 MBA का ट्रांसफार्मर था में 10 से 12 घंटे लाइट मिलती थी लेकिन बिजली विभाग के उचदिकारियों ने घूस लेकर उसमें 10 MBA का ट्रांसफार्मर जोड दिया जिससे ओवरलोडिंग के कारण टेर्पिंग हो रही है और 33,000 की लाइन में फॉल्ट हो रहे हैं जिससे ताट तूट कर गिर रहे हैं बिजली कर्मियों ने गनेशपुर देहात की लाइट काट दी है और अन्य जगहा लाइट चल रही है जिसकी वजहा से आज हम लोग यहां एक खटा होकर आए हैं अगर फीडर बंद किये जाए तो एक समान व्यवहार किया जाए नहीं तो हमें भी लाइट दी जाए जब हमने उच्छा दिकारियों से फोन पर बात की तो उन्होंने बताए कि 11,000 की लाइन में फॉल्ट होने की बजहा से लाइट काट दी गई है हर 2 गंटे के बाद कटिंग होती है फिल दी जाती है लाइट जबकि साशन का आदेश यह है कि देहाद में भी लाइट 18 गंटे की सब्लाई दी जाएगी टोटल 6 गंटे की रोस्तिंग की जाएगी उसके बाबजूद हम लोगों को मातर 10-12 गंटे लाइट मिलती है चार दि है आज मेरे साथ सभी ग्राम बासी लगवक्त 200-300 लोग यहां पर है साथ में मौजूदा प्रधान इस समय वसीम जी है मारे साथ में हम लोगों को जब आज केवल लाइट हम लोगी काट दी कही देहाद वालों की शहर पूरे चल रहे हैं देहाद और चल रहे हैं लेकिन गन गनिसपुरगाओं का मामला है हम लोग सभी लोग गनिसपुरगाओं से आई हुए है आकर यह जो है आपके क्या बताया आप आप पूछा तो जब हमको बता हमने उच्छदगारियों को फोन किया एमडी ओफिस में आगरा फोन किया तो बताया गया कि यहां पर 11000 की फाल्ट है इस बज़े से लाइन काटा गया देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर